नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मंगल यदि kundli ke navam bhav में हो तो वो क्या परिणाम आपको देता है, कितना होता है शुभ और कितना होता है अशुभ, ये आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी। पर इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन भी दबा दें। दोस्तों, सबसे पहले हम ये जानते हैं कि kundli में जो navam bhav है वो आपको क्या फल देता है, उस navam bhav से क्या देखा जाता है। सबसे पहले देख लो उससे धार्मिक यात्राएँ। navam bhav से हम धार्मिक यात्रा देखते हैं क्योंकि ये धर्म का स्थान है, गुरुओं का स्थान है ये, और आपका भाग्य स्थान है। यहाँ से हम भाग्य देखते हैं व्यक्ति का। तो यहाँ पर यदि मंगल बैठा है तो आपको क्या-क्या परिणाम देता है, सबसे पहले हम जान लेते हैं मंगल के शुभ गुण। यदि मंगल यहाँ पर शुभ स्थिति में बैठा है तो आपको अच्छा नेता बना देता है। यहाँ से आपके बारहवें भाव को देखेगा, आपके तीसरे भाव को देखेगा और आपके चौथे भाव को मंगल यहाँ से देखता है। तो दोस्तों, यहाँ पर जो भी होगी आपकी धार-, धर्म से जुड़ी धार्मिक यात्राएँ बहुत अच्छी, अ, करा देगा। आपको अच्छा, अ, नेता तो बनाएगा, लेकिन आपको वर्दी वाली जॉब भी यहाँ पर मंगल दे देता है। आपको अच्छा डीलर बना देता है मंगल। प्रॉपर्टी डीलर बन जाते हैं, बिल्डर बन जाते हैं, इस तरीके के कार्य करना पसंद करते हैं। पुलिस वाले बहुत ऊँचे पद के होते हैं ऐसे व्यक्ति, पुलिस वाला बहुत अच्छा बनेगा। अ, ये आपके फौजी, फौज में जो जाते हैं ये मंगल है। तो क्षत्रिय गुण एक तरीके के यहाँ पे व्यक्ति में होते हैं। आपके छोटे भाई से यहाँ पर बहुत अच्छी स्थिति बनी रहेगी, आस पड़ोस भी आपका बहुत अच्छा रहेगा। और अगर, अ, चौथी दि-, अ, आपके चौथे भाव को देखता है तो यहाँ पर आपको अच्छी भूमि भी मंगल देता है, अच्छा घर आपका बना देता है, घर की सुविधा आपको मंगल दे देता है यदि मंगल navam bhav में हो तो। ऐसा व्यक्ति धार्मिक बहुत अच्छा होता है, पूजा पाठ में बहुत अच्छी तरीके से जुड़ जाता है और धर्म के मार्ग पर चलता है यदि मंगल शुभ है तो। और ऐसे व्यक्ति, अ, मान सम्मान को अच्छा पाने वाले होते हैं, काफी स्वाभिमानी व्यक्ति होते हैं ये लोग। और मंगल यदि यहाँ शुभ है तो आपको, अ, धर्म से जुड़े कार्यों में काफी समृद्धि प्राप्त होती है। यदि मंगल यहाँ अशुभ है तो तब ये सारे गुण उल्टे हो जाते हैं, व्यक्ति, उम, स्वाभिमानी की जगह अभिमानी हो जाता है। इनको, अ, हाई बीपी और हृदय से रिलेटेड समस्या हो सकती है। प्रॉपर्टी लेकिन ये आपको तब भी देगा, प्रॉपर्टी के योग अच्छे बने रहते हैं। डीलर होगा फिर भी, लेकिन वहाँ पर जो है इनको नुकसान ज़्यादा झेलना पड़ता है। अगर डीलर होगा, जैसे कि शुभ होगा तो डीलर होगा, लेकिन उसको नुकसान कम है। लेकिन यहाँ पे व्यक्ति को थोड़ा सा ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ता है। यदि ये मंगल के उपाय करे तो यहाँ पर मंगल अच्छा है और अशुभ है और अच्छा फल कम दे रहा है, तो इनको मंगल के उपाय करने से फायदा हो सकता है, जो मैं वीडियो के अंत में आपको बता दूँगी। ये लोग हमेशा दूसरों की मदद तो करना जानते हैं, क्योंकि ये लोग इन, इन लोगों के अंदर क्षत्रिय गुण होता है, तो ये अगर इनके सामने कोई मार पिटाई हो रही हो या फिर कोई गाली गलौज कर रहा हो तो ये उसका सामना कर लेते हैं, दूसरों की सहायता करते हैं, ये लड़ाई झगड़े में बीच में आ जाते हैं दूसरों की मदद करने। इनको मार पिटाई ये इन सबसे डर नहीं लगता, ये और ये बीच में आके उस व्यक्ति की मदद कर देते हैं, या फिर इनकी खुद की भी लड़ाइयाँ हो रही हों तो ये फिर सामने वाले को अच्छी तरीके सबक सिखाते हैं। दोस्तों अ, सबक कई बार इनके ऊपर ये सबक सिखाने के चक्कर में इनके ऊपर पुलिस केस भी हो जाता है। तो यहाँ पे मैं आपको यदि मंगल आपकी कुंडली में अच्छे परिणाम नहीं दे रहा है तो मैं आपको उपाय बता देती हूँ जो ये करने से आपको फायदा हो सकता है। ऐसे व्यक्ति को हनुमान जी की पूजा अवश्य करनी चाहिए और हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। हनुमान चालीसा ऐसे व्यक्ति को हर मंगलवार को 11 बार जरूर पढ़नी चाहिए, करनी चाहिए। इससे इनको बहुत फायदा होता है। और इनको भूमि पर अपनी जो भी भूमि है इन पे हरे वृक्ष जरूर लगाने चाहिए और इनको दान पुण्य भी करते रहना चाहिए। यानी गेहूँ गेहूँ का और लाल दाल का दान इनको हमेशा करना चाहिए, जिनसे इनको फायदा रहता है। जो इनको हृदय संबंधित समस्या है वो नहीं होगी और बीपी की समस्या भी इनको नहीं होगी अगर ये दाल का, गेहूँ का दान करते रहते हैं तो। हर मंगलवार या फिर छह महीने में या फिर साल भर में दो बार, तीन बार, चार बार इनको हमेशा ये दान करना चाहिए, जिससे इनको मंगल अच्छे परिणाम देता है। तो दोस्तों ये थी मेरी वीडियो Kundli ke navam bhav में Mangal हो तो क्या परिणाम उसको प्राप्त होते हैं। और दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आपकी कुंडली में यदि मंगल नवम भाव में है और वो आपको क्या परिणाम दे रहा है, इसी से रिलेटेड दे रहा है, तो कृपया करके कमेंट में मुझे जरूर बताएँ और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।